जेहिन दोस्तों स्वागत है आप सभी का topic wise current affairs की class पर मैं हूँ आप सभी का राजा गुपता और आज मैं एक और important topic के साथ आप सभी के सामने हाजर हो दोस्तों आज का topic name है cricket world cup 2013 जैसा कि आप सभी को पता है कि भारत में cricket world cup हो रहा हैं और आप सभी इसे enjoy कर रहा हैं लेगन friends यहां से बहुत सारे question बन सकते हैं क्योंकि इसकी नजर पूरी दुनिया पे है तो दोस्तों आई देखते हैं सारे important questions को 19 नवंबर को जैसे ही world cup खतम होगा तो बहुत सारे winners की name हमें आरे पास आएंगे और भी question important बन सकते हैं तब मैं आपको एक और वीडियो दूँगा तब तक कि लिए static topic को यहां पर जितने भी important question बन सकते हैं उसे यहां पर हम पढ़ने वाले हैं तो चलिए friends बिना किसी देरी के शुरू करते हैं देखे पहला question आप सभी के सामने रहा cricket world cup 2023 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है which country is hosting the cricket world cup 2023 तो friends आपको याद रखना है इसकी hosting इसकी मेजबानी भारत देश कर रहा है देखे cricket के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब पूरा का पूरा जो world cup है वो भारत में खेला जा रहा है इसके पहले भारत में 1987 में मैच हुआ है 1996 में हुआ है 2011 में हुआ है लेकिन तब संयुक तुरूप से अलग-अलग देशों पे भारत के साथ इसकी मेजबानी हो रही थी चलि friends question number 2 को देखते है 2023 में cricket विश्व कप का कौन सा संसकरन आईजित किया जा रहा है तो देखे आपको याद रखना है इस बार इसका तेरवा एडिशन तेरवा संसकरन आईजित किया जा रहा है बहुत ही important question है ऐसे question पूछे जा सकते है cricket world cup 2023 में total कितनी टीमों ने match खेला है how many matches will be played in the cricket world cup 2023 तो देखे टोटल कितने matches खेले हैं ये पूछा जा रहा है टीम वाला question next होगा तो देखे यहाँ पर 48 टोटल 48 match खेले जाएंगे पूरे world cup में दोस्तो pdf के लिए आपको राजा गुपता current affairs हमारे telegram channel को join करना है इसका link आपको description box में मिलेगा comment box पर भी link pink किया गया है और ये हमारी image लगी हुई है यही हमारा official channel है राजा गुपता सर official इसे आपको join करना है ठीक है दोस्तो इसके लावा study का application है आप इसे google play store से download कीजेगा और topic wise current affairs की जो pdf है आप उसे download कर सकते हैं यहाँ पर आपको pdf class notes मिलेगा e-books मिलेगी test series मिलेगी चलिए friends देखते है question number 4 cricket world cup 2023 में कितनी देश इसमें शामिल हुए है how many countries have joined the cricket world cup 2023 तो दोस्तो आपको याद रखना है यहाँ पर total 10 टीमों ने participate किया है 10 टीमों ने हिस्सा लिया है तो total 10 टीमों ने यहाँ पर participate किया है मैं आपको इस टीम का नाम बता देता हूँ भारत, पाकिस्तान, बांगलादेश, शिलंका, अफगानिस्तान, न्यूज़िलेंड, औस्टेलिया, इंगलेंड, साउथ अफरेका और निधरलेंड चलिए next question देखते है cricket विश्व कप की इतिहास में पहली बार कौन सी टीम हिस्सा नहीं ले रही है तो दोस्तो बहुत ही important question बन जाता है तो दोस्तो इसमें जो टीम participate नहीं कर रही है वो है West Indies दोस्तो West Indies हमेशा से champion रही है अब बहुत सारे T20 World Cups नहोंने जीते One Day World Cup जीते लेगिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि अपने खराब प्रदर्शन की वज़े से ये ICC One Day विश्व कप को qualify भी नहीं कर पाई तो दोस्तो यहाँ पर West Indies इसका right answer हो जाएगा Cricket विश्व कप 2023 का आजन कब से कब तक किया जाएगा तो देखिए इसका आजन किया जाएगा 5 October से लेके 19 November की बीच में चलिए next देखते हैं Blaze वा Tong किस वर्ष के Cricket विश्व कप की शुभंकर है Blaze and Tong are the musket of which years Cricket World Cup तो दोस्तो आपको याद रखना है 2023 में ये Blaze और Tong ये दोनों आपको याद रखना है शुभंकर है यहाँ पर आप इमेज देख रहे हैं तो इस musket में दो important चीज़े हैं सबसे पहले यहाँ पर आपको ये जो दिख रहा है एक women दिख रहे हैं एक यहाँ पर men दिख रहा है तो इसमें महिला और पुरुष दोनों को शामिल किया गया है तो जो महिला है उसका नाम blaze है और पुरुष है हाँ पर इसका नाम tonk है तो ये शुभंकर किसको represent करता है जेंडर equality को represent करता है और diversity को यहाँ पर represent करता है नेस्ट question आप सभी के सामने रहा cricket वेशो कब 2013 का जो anthem song है इसका नाम है दिल जशन बोले इसको compose किसने किया है who has composed the cricket world cup 2023 anthem song दिल जशन बोले तो दोस्तो प्रीतम ने से compose किया है किसने compose किया है प्रीतम ने compose किया है lyrics दिया है स्लोक लाल और सावेरी वर्माने तो इस पर singers प्रीतम है नाकास अजीज है शी रामा चंद्र है और यहाँ पर आपने रडवीर सिंग को देखा और डांस करते हुए cricket visual cup 2030 की brand ambassador को ने who is the brand ambassador of cricket world cup 2023 तो देखे brand ambassador शैरुक खान को बनाया गया है लेकिन अगर आपसे पूछा जाए global brand ambassador किसे बनाया गया है तो सचिन टेंडूलकर को global brand ambassador बनाया गया है आज इसी cricket visual cup 2030 का global ambassador किसे बनाया गया तो देखे मैं आपको अभी बताई रहा था यह question आप सभी के सामने आ गया तो global यहाँ पर ambassador बनाया गये है सचिन टेंडूलकर, master blaster सचिन टेंडूलकर cricket visual cup 2030 के लिए भारती टीप के कप्तान कोन है who is the captain of Indian team for the cricket world cup तो दोस्तो भारत का हर विक्ती जानता है जो नहीं जानता हो जानले question पूछा जा सकता है रोहिश शर्मा इसके captain है अब मैं आपको केवल रोहिश शर्मा जी के बार में नहीं बताऊंगा कि रोहिश शर्मा भारत के कप्तान है मैं आपको और टीम के भी कप्तान बताऊंगा Australia के है Pat Cummins England के है Jaws Butler Temba Babuma ये South Africa के कप्तान है Kane Williamson New Zealand के है Sakival Hasan के हम बात करे तो बांगलादेश के captain है Baba Razam पाकिस्तान के है Dasun Sanaka शिलंका के है Hashimutullah शहीदी अफगानिस्तान के है और Scott Edwards की हम बात करे तो नीदरलेंड के captain है चलिए next question के तरफ बढ़ते है Friends 2023 का जो cricket wish cup था भारत के कितने stadium में इसका आजन किया जाएगा How many stadium will host 2023 cricket world cup तो दोस्तों यहाँ पर आपको याद रखना है यहाँ पर 10 बड़े stadium में इसका आजन किया जाएगा अब मैं आपको हर एक stadium का नाम बता रहा हूँ वो कहाँ पर located है Very very important question तो देखें सबसे बड़ा stadium भारत का नरेंद्र मोधी stadium है जहाँ पर final match खिला जाएगा 19 नवंबर को और यह कहाँ पर है एमदाबाद में है एम चिन्ना स्वामी stadium कहाँ पर है बैंगलूरू करनाटक में है चन्नाई में कौन सा stadium है में चिदंबरम stadium इरन गार्डन्स कहाँ पर है कोलकाता में पश्चिम बंगाल में है इकाना क्रिकेट stadium लखनाव यूपी में है वानखेडे stadium मुंबई महराष्ट में है राजीव गांधी अंतराष्ट के क्रिकेट stadium हैदराबाद तिलांगना में है यदि आपसे फ्रेंड्स पूछा जाए कि पूरे महराष्ट में कौन सा stadium है तो महराष्ट क्रिकेट एसोसेशन stadium है HPCA stadium धर्मशाला बहुत ही प्राक्रतिक सुंदरता यहां पर आपने अगर देखी होगी मैचेस देखे होगे तो बहुत सुंदर जगे धर्मशाला पर यह stadium बनाया गया है आरोन जेटली stadium कहां पर है दिल्ली में है चलिए friends, next question के तरफ बढ़ते है Cricket Wish Cup 2030 का जो final मुकाबला है वो किस stadium में खेला जाएगा The final match of Cricket World Cup 2023 will be played at which stadium तो दोस्तों आपको याद रखना है यह खेला जाएगा नरेंद्र मोधी stadium में जो पहले मोटेरा stadium के नाम से जाना जाता था दुनिया का सबसे बड़ा cricket stadium है और आपको पता है यहाँ पर दर्शकों की जो बैठने की शमता है वो 1,32,000 इस stadium का नर्मार 1983 में स्टार्ट हुआ था 2006 में complete हो गया है next question पहली बार Cricket Wish Cup किस वर्स आयजित किया गया था very very important question तो देखें Cricket Wish Cup की शुरुवात हुई है 1975 1975 से 1975 में Cricket Wish Cup को किस नाम से जाना जाता था ये भी आपसे पूछा दा सकता है तो इसे Prudential Cup के नाम से जाना जाता था तो आपको याद रखना है 1975 में Cricket Wish Cup यानि Cricket World Cup स्टार्ट हुआ है जो पहला Cricket Wish Cup था उसे किसने जीता था जो 1975 में हुआ तो देखें दोस्तो बड़ी विडंबना है कि जो सबसे पहली विनर थी World Cup की और कई बार विनर रह चुकी West Indies इस बार वो qualify भी नहीं कर पा रही है इसलिए आपको हमेशा महनत करनी पड़ती है जरूर ये बात नहीं है कि आप हमेशा टॉप पर रहेंगे तो आपको हमेशा महनत करनी पड़ेगी तभी आप अपनी position को बरकरा रखेंगे ये एक दिन की महनत नहीं होती है तो दोस्तो 1975 में West Indies ने किसको हराया था ये भी आपसे पूछा जा सकता है तो पहले विश्व कप में West Indies ने Australia को हरा करके वर्ल्ड कप जीता था देखे पहला cricket विश्व कप कहाँ पर राजित हुआ था ये भी आपसे पूछा जा सकता है तो इसका आज इन England में हुआ था दोस्तो इसके लावा 1975 के बाद 1979 का cricket वर्ल्ड कप भी West Indies ने जीता था 1983 का जो cricket विश्व कप था किस टीम ने जीता था which team won the 1983 cricket वर्ल कप तो दोस्तो भारत ने इसे जीता था किस ने जीता था भारत ने इसे जीता था और दोस्तो इसका आजन कहां पर हुआ था England में इसका आजन हुआ था और भारत के लिए बहुत ही memorable था इसके लावा भारत ने 2011 का भी cricket world cup जीता है तो भारत अब तक 2 world cup जीते हैं और संभावना है कि मैं आपको बताऊँगा 19 नवंबर में एक और वीडियो मैं आपको बनाऊँगा आपके लिए तब मैं बताऊँगा शायद भारत तीसरा cricket world cup भी भारत ने किसको हराया था तो फ्रेंट्स भारत ने West Indies को हरा करके पहली बार cricket world cup जीता था देखे बहुत ही शांदार all round up performance की थी कपिल देव जी ने और आज ता क्यात किया जाता है तो भारती टीम के कपतान थे कपिल देव सबसे अधिक बार cricket world cup किस ने जीता है who has won the cricket world cup the most number of times तो दोस्तों सबसे ज़ादा औस्ट्रियल ने cricket world cup को जीता है कितनी बार जीता है तो पांच बार five times cricket visual cup को जीता है औस्ट्रियल ने और सबसे अधिक बार cricket visual cup को जीता है औस्ट्रियल ने 1987, 1999, 2003, 2007, 2015 तो पांच बार cricket visual cup को अपने नाम किया है ठीक है श्रिलंका ने किस वर्च क्रिकेट visual cup को जीता था इन विच यह डिव श्रिलंका विंदा cricket world cup तो दोस्तो 1996, 1996 में श्रिलंका ने cricket visual cup को जीता था तो दोस्तो अब तक किवल एक बार ही cricket visual cup को जीता है और अभी प्रेजेंट में श्रिलंका की बात करें तो इनकी performance बहुत अच्छी नहीं चल रही है 2007 में 2011 में runner up रहे और उप भी जीता रहे 2011 का जो world cup भारत ने जीता था तो श्रिलंका को हरा करके ही जीता था पाकिस्तान ने एक मात cricket visual cup जीता किस वर्स जीता है पाकिस्तान won the only cricket world cup in which year तो दोस्तो पाकिस्तान ने आपको याद रखना है 1992 में world cup जीता था किवल एक ही टूर्णमेंट जीता है दोस्तो 1992 में जो cricket visual cup के दोरान जो कपतान थे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पाकिस्तान के कैप्टन थे इमरान खान जो पाकिस्तान के अभी प्रधान मंत्री भी थे कुछ आरोपों की वज़े से इनको यहाँ पर सजा हुई है देखे 1999 में आपको याद रखना है पाकिस्तान उपविजेता भी रहा है 2019 का जो cricket visual cup था उसे किस नी जीता था बहुत ही important question है who has won the 2019 cricket world cup तो दोस्तों England ने 2019 का cricket visual cup जीता है 2019 का cricket visual cup England ने जीता है किसको हरा करके जीता है New Zealand को हरा करके जीता है और इसका आज़न England में हुआ था ठीक है कहाँ पर हुआ था England में हुआ था cricket visual cup की पहली hat trick किस ने ले थी who took the first hat trick of the cricket world cup दोस्तों सबसे पहली hat trick ले थी दोस्तों चेतन शर्मा ने hat trick ले थी भारत के ये former fast baller थे चेतन शर्मा यहाँ पर आप देख पा रहे है तो पहली hat trick इन्हों ने ले थी ये ऐसे गिंदबाज है जिन्होंने world cup में hat trick ले थी पहले गिंदबाज है 1987 के world cup में New Zealand के खिलाफ इन्होंने hat trick ले थी और दूसरा hat trick इसने लिया है शानदा performance अभी कर रहे है मुहम्मद शामी आशा करते हैं कि आने वाले समय में semi final में hat trick लेंगे तो 2019 में अफगानिस्तान के खिलाफ इन्होंने hat trick ले थी cricket visual cup में सबसे तेज़ शतक लगाने और इसके अलावा इन्होंने fastest century भी लगाया और Adam Markham जो Adam Markham है इनका record तोड़ा है इन्होंने अभी fastest century बनाई थी फिर इसी tournament में Glenn Maxwell ने सबसे तेज़ सतक लगा दिया है तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 40 गेंदों में इन्होंने शतक लगाया है और Adam Markham ने 49 गेंदों में और फिर Kevin O'Brien 50 गेंदों में तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं Glenn Maxwell ने अपना रेकॉर्ड तोड़ा था 2015 जब इन्होंने 51 बोल्स में fastest century मारी थी चली फ्रेंट्स next question की तरब बढ़ते हैं 2007 में T20 Cricket विश्व कप किस ने जीता था who has won T20 Cricket World Cup in 2007 तो दोस्तो भारत ने सबसे पहला T20 World Cup जीता भारत ने कब जीता 2007 में भारत ने इसे जीता था अपने नाम किया था दोस्तो भारत ने किसको हराया था तो भारत ने पाकिस्तान को हराया था पहला T20 विश्व कप और MS धोनी वाव कपतान थे फिर 2011 में भी कपतान थे तो इसलिए महांतम कपतानों में से एक कपतान है महंदर सिंग धोनी और उसी आप कह सकते हैं कि रोहिश शर्मा भी लगा तार अच्छा परफॉर्म कर रहे है शायद उनका नाम इस बार स्वर्णी मक्षरों में जुड़ जाएगा T20 क्रिकेट विश्व कप सबसे अधिक बार किस टीम ने जीता है विस टीम हैज वान दा T20 विश्व कप दा मोस्ट नमबर अफ टाइम दोस्तो 2023 का आप One Day World Cup देख रहे हैं लेकिन अगले साथ T20 क्रिकेट विश्व कप भी होने वाला है तो दोस्तो कहां पर होने वाला है तो ये West Indies और America में संयुक तुरूप से आजित किया जाएगा 2026 में कहां पर होगा इंडिया और श्रिलंका में होगा हर दो साल में T20 World Cup होता है 2028 में कहां पर होगा Australia और New Zealand में होगा 2030 में कहां होगा England, Wales, Ireland, Scotland में होगा पहला ICC महिला विश्व कप की विजेता कौन थे Who was the winner of the first ICC Women's World Cup तो दोस्तों आपको याद रखना जो सबसे पहले ICC महिला विश्व कप के विजेता रहे है वो England रहे है देखें यह जो पहला टूर्नामेंट था यह 1973 में आजित किया गया England में आजिन किया गया और पहला टूर्नामेंट England ने जीता है तो महिला विश्व कप में सबसे जादा बार खिताब भी Australia के नाम है साथ बार इन्हों ने Championship को अपने नाम किया है दोस्तो भारत की बात करें तो अब तक महिला क्रिकेट विश्व कप में भारत का खाता नहीं खुला है 2022 का महिला क्रिकेट विश्व कप किसने जीता है पिछले साल यह हुआ है इंपोर्टन कोशन बन सकता है तो दोस्तो ऑस्ट्रिले ने इसे जीता है किसने जीता है ऑस्ट्रिले ने जीता है किसको हरा करके जीता है ऑस्ट्रिले ने इंगलेंड को हरा करके जीता है इसका आयजन कहां पर हुआ था न्यूजी लेंड में इसका आजन किया गया था Under 19 Cricket Wish Cup 2022, 50 over किस team ने जीता है Which team has won Under 19 Cricket World Cup 2022, 50 overs तो देखे Under 19 केटेग्री में Cricket Wish Cup को भारत ने अपने नाम किया है किस ने नाम किया है? भारत ने अपने नाम किया है देखे सबसे जादा Under 19 Cricket Wish Cup किस ने जीता है? भारत ने जीता है 2000, 2008, 12, 18 और 22 में इन खिताबों को अपने नाम किया है ICC Cricket Wish Cup 2022, अब यह important question बनता है हर 4 साल में ICC Cricket Wish Cup होता है 2030 में भारत में हो रहा है, तो 2027 में कहां पर आज़ित किया जाएगा? तो देखे संयुक तुरूप से आज़ित किया जाएगा? साउथ अफरीका, नमीबिया, जिंबामबे तीन देशों में इसका आज़िन किया जाएगा अंतराश्टी Cricket परिशत का Head Quarter कहां पर है? वेर इस दा Head Quarter of International Cricket Council? तो दोस्तों इसका राइट एंसर है, दुबई में इसका Head Quarter है देखे बात यहाँ पर ICC की आ रही है, तो ICC की स्थापना 1909 में हुई है दुबई संयुक तरम अमिरात में इसका Head Quarter है इसकी अध्यक्षर ग्रीक बारकले, इसके CEO है जियो फैलाडिस और क्रिकेट के लिए यह वैश्विक शासी निकाय है, ग्लोबल गवर्निंग बॉडी है क्रिकेट खेल की शुरुवात किस देश में हुई थी, क्रिकेट गेम वास स्टार्टेड इन विच कंटरी तो दोस्तो सचिन टेंडूलकर ने 100 शतक लगाये हैं और बहुत जल्द विराट कोली इनके रेकॉर्ड को तोड़ सकते हैं अभी इन्होंने 49 शतक पूरे किये हैं वंडे में और इसी प्रकास टेस्ट में भी आगे बढ़ रहे हैं 2012 में सचिन टेंडूलकर ने यहाँ पर अंतराश्टे क्रिकेट से सन्यास ले लिया था और बांगला देस की खिलाफ इन्होंने शेरे बंगाल स्टेडियम में 100 शतक जड़ा था तो दोस्तो अंतराश्टे क्रिकेट में 100 शतक लगाने वाले इतिहास के एक मात्र वेक्ति हैं सचिन टेंडूलकर इन्होंने वंडे में 49 शतक लगाए हैं और टेस्ट में 51 शतक लगाए हैं तो आगरी इनका वंडे मैच किसके खिलाफ था वेस्ट इंडीस के खिलाफ था विशेश बात आप याद रखिएगा कि इन्हें भारत रत्न भी मिल चुका है 2014 में भारत रत्न मिला था और भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले ऐसे स्पोर्ट्स में ने खिलाडी है दोस्तो आज का सवाल है जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है 2013 में क्रिकेट विशेक कप का कौन सा संसकरण आज़ित किया जा रहा है आपको इसका उत्तर कमेंट बॉक्स पे देना है आपको पैचानना ये वेक्ति कौन है और इनके बारे में बताना है और पाकिस्तान ने Cricket World Cup कब जीता था आपको comment box पे इसका answer देना है दोस्तो यहाँ पर Cricket World Cup का quiz भी होगा और ये upload होगा कल तो आप सब भी Cricket World Cup का quiz भी देने आईएगा ये कहाँ पर होगा हमारे study कर application पर ये test होगा तो दोस्तो इस test को आप daily दीजे इस study कर application में इसके लावा दोस्तो हमने current affairs की e-magzine launch की है topic wise e-magzine भी आ रही है और ये Hindi English दोनों medium में आपको मिलेगा दोस्तो इस प्रकार से हमने sample आपको दिखाया है ये हमारी e-magzine है जिसमें सार important current affairs हमने cover किये हर महीने के study कर application आपको download करना पड़ेगा आपको open करना है install करना है और यहाँ पर आप देखिए e-books यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर test section है आप यहाँ से test भी दे सकते हैं आप यहाँ पर test series को join कर सकते हैं PDF डाउनलोड कर सकते हैं हर class की यह e-book section है दोस्तो राजा गुपता current affairs हमारे telegram channel का नाम है जहाँ पर आपको इस class की topic wise PDF मिलेगी और दोस्तो आप मुझे instagram पर भी follow कर सकते हैं राजा गुपता underscore official मेरा instagram handle का username है WhatsApp channel है आप इसे भी follow कर सकते हैं मैं Twitter में भी हूँ इन सब का link आपको description box में दिया गया है comment box पर भी pin किया गया है आशा करता हूँ आपको आज का session पसंद आया होगा तो दोस्तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और like कर दीजेगा और share कर दीजेगा ताकि हमारी family लगातार बढ़ती रहे Thank you friends जै हिन जै भारत मिलते हैं कल important session के साथ ठीक 10 बचे